नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently ये टॉपिक एक्सटेंसिवली डिस्कस किया गया है दुनिया भर में कि russian फेडरेशन ने मिलियन लोग खो दिए हैं। Russia loses a million people, historic population drop है ये। और इस टॉपिक को चाहे इंडियन मीडिया हो, American media, obviously European media, हर जगह कवर किया जा रहा है, क्योंकि मैं आपको ये बता दूं कि एक बहुत ही बड़ा रीज़न हो सकता है तीसरे विश्व युद्ध का, मेजर कॉन्फ्लिक्ट इससे हो सकती है। क्योंकि russia देखिए एक ऐसा कंट्री है जो धीरे धीरे मर रहा है, it is dying a slow death. और अगर इनकी आबादी लगातार ऐसे गिरती रहती है, russia के पास बस एक ही ऑप्शन बचेगा सर्वाइव करने का, वो ये है आसपास की कंट्रीज को एब्जॉर्ब कर लो और उनकी आबादी अपने देश में ले लो। और इसके बारे में व्लादिमीर पुतिन ऑलरेडी संकेत दे चुके हैं। वन फोर्टी सिक्स मिलियन इनसफिशिएंट, ये जो लाइन थी आज भी गूंजती है जियोपॉलिटिकल थिंकर्स के माइंड में, क्योंकि रिसेंटली व्लादिमीर पुतिन ने ये लाइन बोली है कि एक सौ छियालीस मिलियन मतलब कि russia की जो टोटल आबादी है करीब साढ़े चौदह करोड़, ये काफ़ी नहीं है russia के लिए। russia संभाल नहीं पाएगा अपने पूरे देश को इतनी कम आबादी से। russia, मैं आपको ये बता दूं, पूरी धरती का, पूरे प्लेनेट का सबसे बड़ा देश है, और वो भी आप अगर देखो साइज के हिसाब से कोई भी कंट्री russia के आसपास भी नहीं आता। और यहाँ पे आपको एक फैक्टर ये भी देखना होगा कि पॉपुलेशन ऑफ चौदह करोड़ इनसफिशिएंट फॉर russia, ये जो स्टेटमेंट है और डरावनी तब लगती है जब ये जो चौदह करोड़ के आसपास लोग हैं इनमें से एबल बॉडीड सिर्फ आठ करोड़ बचे हैं। एबल बॉडीड होता है कि एक जो वर्क फोर्स की एज में कोई आदमी है जो बाहर निकल के काम कर सकता है, मिलिट्री में जा सकता है, ट्रैवल कर सकता है, तो वो आबादी आप अगर देखो russia में बहुत कम बची है, क्योंकि russia की एक तो आबादी कम, उसके अलावा जो एवरेज एज है russian पॉपुलेशन की ये चालीस के ऊपर पहुंच चुकी है। एवरेज russian आप अगर देखो तो उसकी एज आपको मिलेगी चालीस के आसपास। इसके कंपैरिजन में एवरेज एज जो इंडिया में है ये सत्ताईस अट्ठाईस के आसपास है। इंडियन गवर्नमेंट एक्चुअली प्राउडली ये कहती है कि India has one of the youngest population in the world. और जब आपकी पॉपुलेशन यंग होती है तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, आइडियाज होते हैं, कंट्री अपने आप ही ग्रो करने का रास्ता खुद ही ढूंढ लेता है काफी बार। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को इन डेप्थ। इस रीजन की वजह से, russia के पॉपुलेशन कोलैप्स की वजह से वर्ल्ड वॉर थ्री स्टार्ट क्यों हो सकती है, काफी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इनमें से वो कौन सा देश है जिसकी पॉपुलेशन डेंसिटी इंडिया से ज्यादा है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान या फिर जापान। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। Now Russia आज के समय जो एक कंप्लीट पॉपुलेशन कोलैप्स देख रहा है, ये इन the future और भी बदतर होने वाला है। रीजन देखो सिंपली यहाँ पर यह है कि पहली बात तो russia में जो फर्टिलिटी रेट है ये बहुत ही ज़रा कम है। ये बात मैं आपको समझा चुका हूँ प्रीवियस वीडियोस में भी कि एक फर्टिलिटी रेट की रिक्वायरमेंट रहती है किसी भी कंट्री में कि टू पॉइंट वन का at least minimum fertility rate होना चाहिए, मतलब कि ऑन एवरेज एक महिला इतने बच्चे पैदा करे तभी पॉपुलेशन सस्टेन कर पाएगी, अपनी आबादी मेंटेन कर पाएगी, नहीं तो टू पॉइंट वन से जैसे ही जो फर्टिलिटी रेट है गिर गया, आबादी धीरे धीरे सिकुड़नी शुरू हो जाएगी। russia की अगर मैं बात करूं तो russia का फर्टिलिटी रेट आज के समय वन पॉइंट फाइव पहुंच चुका है। इसका मतलब ये है इवन बिहार भी russia के आगे निकल जाएगा आबादी के मामले में। बिहार की आबादी आप अगर देखो साढ़े बारह करोड़ के आसपास है। russia की आबादी जिस स्पीड से गिर रही है, कोई बड़ी बात नहीं है कि आने वाले छः सात साल में इनके यहाँ एक एक्यूट लेबर शॉर्टेज आ जाए। और देखो, जब आपकी पॉपुलेशन बूढ़ी हो रही हो और आबादी कम हो तो सबसे बड़ा इसका इम्पैक्ट आता है कंट्री के डिफेंस पर, क्योंकि russia अपनी मिलिट्री मेंटेन नहीं कर पाएगा। ऑलरेडी आप अगर देखो तो इनके यहाँ पर सोल्जर्स की एनरोलमेंट की कमी पड़ रही है। सरकार चाहती है कि इनकी आर्मी बढ़े, मगर सोल्जर्स कहाँ से लाएं, इतने इनके पास लोग ही नहीं है, क्योंकि कई लोग वर्कफोर्स में जाएंगे, कई लोग फैक्ट्रीज में जाएंगे, कई लोग और काम करेंगे। तो बेसिकली russia को फंक्शन करने के लिए इनके पास लोग बहुत कम होंगे इन the near future. अब यहाँ पर आप कहोगे वेल इसका एक सिंपल आंसर हो सकता है immigration. I mean U S करता है ये सब, यूरोपियन कंट्रीज करती है, जर्मनी, फ्रांस वगैरह। ये कंट्रीज आज के समय टिकी ही इमिग्रेशन पर है। बाहर के लोगों को एंट्री देते हैं अपनी कंट्री में, और जो ये नए लोग हैं ये कंट्रीब्यूटर बनते हैं इकोनॉमी में, काम करते हैं, सरकार को टैक्स पे करते हैं। russia भी ऐसा कर ले। देखो ये लग्जरी जो है इमिग्रेशन की, ये होती है विकसित कंट्रीज के पास। russia आज के समय एक अट्रैक्टिव इकोनॉमी नहीं है। russia में जो एवरेज सैलरी है आप अगर देखो तो पैंतीस चालीस हज़ार रुपए के आसपास है। इनकी करेंसी काफ़ी हद तक गिर चुकी है आज के समय, एक रुपी एक रूबल ऑलमोस्ट बराबर ही है। एक्चुअली रुपी की वैल्यू काफ़ी हद तक ज़्यादा आपको मिलेगी। उसके अलावा लिविंग स्टैंडर्ड के हिसाब से भी आप अगर देखो तो russia कोई ऐसा नहीं है जर्मनी या फिर यू एस ए इसको आप कंपेयर कर पाओ, कोई खास कंपनी नहीं है वहाँ पे, कोई इनोवेशन नहीं हो रही। तो बाहर का आदमी क्यों वहाँ पे जाएगा, क्यों कंट्रीब्यूशन करने के लिए वो russia का पार्ट बनेगा, इवन दो russia आज के समय लिटरली अपनी सिटीजनशिप बेचता है। तो जो पॉपुलेशन क्राइसिस आज के समय russia फेस कर रहा है ये नाइनटीन नाइंटी वन से लेकर अब तक सबसे ज़्यादा वर्स्ट है। मतलब कि जब से यू एस एस आर का फॉल हुआ था, जिस पर बाय the way मैं वीडियो बना चुका हूं, करीब एक मिलियन लोग देख चुके हैं ये वीडियो, तब से लेकर अब तक आप अगर देखो तो russia ने इतनी बड़ी प्रॉब्लम फेस नहीं करी। और अब इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए russia के पास ऑप्शंस बहुत कम बची है। एक ऑप्शन देखो इनके पास ये है कि बैचलर टैक्स लगा दे, इससे कुछ फर्क पड़ता है। बैचलर टैक्स एक खास टाइप का टैक्स होता है जो एक टाइम पर कई कंट्रीज लगाती थी कि अगर मान लो एक आदमी है वो शादी नहीं कर रहा, वो अपनी फैमिली नहीं बना रहा, मेल फीमेल कोई भी हो सकता है यहाँ पर, तो उस पर सरकार एडिशनल टैक्स लगा देगी छः से लेकर दस परसेंट के आसपास का, जो काफ़ी हद तक चुभता है। सरकार बेसिकली उस आदमी को ये कह रही है कि अगर आप देश में कंट्रीब्यूशन ऐसे नहीं करोगे तो आप ऐसे करोगे। और अगर आप सोच रहे हैं कि बैचलर टैक्स वाला जो कॉन्सेप्ट है ये बस थ्योरी है, इसकी एप्लीकेशन तो नहीं हुई होगी, तो मैं आपको ये बता दूं, टैक्स ऑन चाइल्डलेसनेस ये यू एस एस आर में एग्जिस्ट करता था। यू एस एस आर में आप अगर देखो तो नाइनटीन फोर्टी वन से लेकर नाइनटीन नाइंटी टू तक कुंवारों पर टैक्स था। जो आदमी शादी नहीं करेगा, बच्चे पैदा नहीं करेगा, उस पर ये टैक्स लगाते थे। और भी वेरियस टाइप के इश्यूज होते थे कि उसको पासपोर्ट लेने में, डॉक्यूमेंट्स लेने में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती थी। तो हो सकता है कि यू एस एस आर के ज़माने का जो ये बैचलर टैक्स है ये वापस russia में इम्पोज करें। उसके अलावा देखो, अब यहाँ पर आप कह सकते हैं वेल ये तो बहुत ही सिंपल सी प्रॉब्लम है, इंडिया में ओवर पॉपुलेशन है, चाइना में ओवर पॉपुलेशन है, यहाँ से लोग मंगा दो, प्रॉब्लम सॉल्व अगेन। russia को बस ऐसा नहीं है कि बस रैंडम लोग चाहिए कि बस लोग डाल दो हमारे यहाँ। हर कंट्री चाहती है कि अगर मान लो बाहर से लोग आ भी रहे हैं तो वो एजुकेटेड हो, स्किल्ड हो, कंट्री में प्रॉपरली एसिमुलेट कर पाए। ऐसा नहीं कि कंप्लीट बस टेक ओवर हो जाए कंट्री का और वो कुछ कंट्रीब्यूट भी ना करें इकोनॉमी में। तो russia के लिए भी इतना आसान है नहीं। और दूसरी बात फिर ये भी है, russia कोई इतना अट्रैक्टिव कंट्री भी नहीं है जहाँ पर बहुत लोग बसना चाहेंगे भी। वेदर बहुत ज़्यादा हार्श है, इकोनॉमी काफ़ी हद तक ख़राब है। तो ये सब प्रॉब्लम्स इवेंचुअली russia की सिक्योरिटी को इम्पैक्ट करेंगे, क्योंकि व्लादिमीर पुतिन बोल चुके हैं कि साढ़े चौदह करोड़ काफ़ी नहीं है, इनको और लोग चाहिए होंगे कंट्री को मेंटेन करने के लिए और मिलिट्री को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि एक टाइम पे आकर russia के पास इतने लोग भी नहीं होंगे कि russia खुद को डिफेंड कर पाए। तो यहाँ पे आता है सोवियत यूनियन को वापस जिंदा करने का कॉन्सेप्ट। रिसेंटली आप अगर देखो तो यू एस की तरफ से बहुत स्टेटमेंट आई है कि पुतिन का मेन ऑब्जेक्टिव यहाँ पर यूक्रेन पे अटैक करने का यही है कि ये यू एस एस आर को वापस जिंदा करना चाहते हैं, जहां पर Estonia, Latvia, Lithuania, Belarus, Ukraine, Central Asian countries, Azerbaijan, Armenia, बहुत सारी कंट्रीज मिलकर एक सिंगल कंट्री फॉर्म करती थी। तो एक यू एस एस आर पुतिन फिर से बिल्ड करना चाहते हैं। यूक्रेन को कब्जाने के बाद भी पुतिन रुकने नहीं वाले। ये बात यू एस ए के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी कह चुके हैं, यू एस मीडिया भी कह चुका है काफी बार। और देखो मैं कहूंगा russia की जो ये एक बेसिक नीड है सर्वाइव करने की, क्योंकि आप russian पर्सपेक्टिव से देखो तो वो एक जायंट है जिसको एनर्जी चाहिए जिंदा रहने के लिए। आप अगर russia के पर्सपेक्टिव से देखो तो वो यही कहेंगे कि हम जो भी कर रहे हैं we are trying to survive, क्या करें, मर जाएं। मगर ऑब्वियसली russia जब यूक्रेन पर अटैक करेगा, बाद में जो बाकी सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं उनको एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा, तो ऑब्वियसली इससे फ्रिक्शन क्रिएट होगी, इससे प्रॉब्लम्स क्रिएट होगी। और russia के लिए एक्चुअली आप अगर देखो उनके पर्सपेक्टिव से तो सबसे अच्छा सौदा यही है कि ये आसपास के देशों को एब्जॉर्ब कर ले, क्योंकि इन कंट्रीज़ में या तो ये लोग russian बोलते हैं या फिर russian जैसी भाषा बोलते हैं, आराम से एसिमुलेट हो जाएंगे russia में वापस, और एक टाइम पे वैसे भी एक सिंगल कंट्री का ही पार्ट थे। नाउ इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? देखिए मेरा ये मानना है कि अगर जो बाइडन एक जेन्युइन लीडर होते तो अभी के अभी russia पर जो भी इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं ये रिमूव करते, russia की इकोनॉमी को ग्रो होने देते अपने आप, क्योंकि russia की इकोनॉमी ग्रो होगी, russia इंप्रूव करेगा एज ए कंट्री, तो अपने आप आसपास के देशों के जो लोग हैं ये खुद ही माइग्रेट करना चाहेंगे russia में, russia की आबादी की प्रॉब्लम खुद ही काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगी। उस सब के अलावा जब सैंक्शंस हटेंगे तो russia भी कम हॉस्टाइल होगा, रीजन में कॉन्फ्लिक्ट्स कम होंगी। मगर सैडली U S A भी ऑलमोस्ट आप कह लीजिए russia को कॉर्नर कर रहा है, इतना कॉर्नर कर रहा है कि एक टाइम पे आके russian बेयर के पास अटैक करने के अलावा कोई और ऑप्शन बचेगा नहीं। ना वापस आते हैं अपने एम सी क्यू पर कि which of the following country has higher population density than India. Population density होती है कि किस एरिया में कितने लोग रहते हैं। तो सही उत्तर इसका है option A, the country of Bangladesh. यहाँ पर आप देख पाओगे Bangladesh has one of the highest density, population density in the world. और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, कल सुबह ग्यारह बजे और बारह बजे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्री टेस्ट है, absolutely free of cost test है, जहां पर पार्टिसिपेट करने से ही आप जीत पाएंगे अमेजॉन गिफ्ट वाउचर। जी हाँ, ये टेस्ट फिर से वापस आए हैं। आपको सिंपली क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेंगे दो link, U P S C free test, S S C railway free test. जी हाँ, upsc का भी टेस्ट है, एसएससी रेलवे का भी टेस्ट है। आपको सिंपली करना है किसी भी लिंक पे क्लिक, जिस पे भी आप करना चाहें आप कर सकते हैं क्लिक, और यहाँ पे क्लिक करो एनरोल now पर, और उसके बाद इस टेस्ट में कर लो एनरोल। कोड यहाँ पे आपसे मांगेंगे, कोड डाल देना पी डी टेन, और ढाई सौ लकी विनर्स को यहाँ पर अमेजॉन गिफ्ट वाउचर जीतने का चांस मिलेगा। तो कल सुबह ग्यारह बजे टेस्ट होगा। अगर आपकी यहाँ पर बहुत अच्छी रैंक आती है तो आपको फ्री unacademy कोर्सेज भी मिलेंगे अलॉन्ग the Amazon vouchers. तो याद रखिएगा ग्यारह बजे है upsc का टेस्ट। आप बस यहाँ पे एनरोल कर लो, जब टेस्ट स्टार्ट होगा उससे पहले वैसे ही आपको ईमेल और फोन पे नोटिफिकेशन आ जाएगी कि टेस्ट स्टार्ट होने वाला है। टेस्ट अटेम्प्ट कर लो, और टेस्ट आप अगर जो टेस्ट का टाइम है उसी वक्त अटेम्प्ट करोगे तभी आपको ये प्राइजेस मिलेंगे, बाद में अटेम्प्ट करोगे तो प्राइस नहीं मिलने वाले। तो बी there और be square. Good luck to everyone.